हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे, ज़बरदस्त होंगे और आप लोगों की प्रिपरेशन बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। चलिए आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करते हैं और वह इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका क्या है, चुनाव से रिलेटेड। एक जून को शाम को एग्जिट पोल जारी किया गया है और किसकी सरकार बन रही है, यूपीए की सरकार बन रही है या एनडीए की सरकार बन रही है, किसके हाथ में कितनी सीट है, इन समस्त बिंदुओं पर हम विस्तृत अध्ययन करते हैं। सबसे पहले समझना है हमें क्या होता है exit poll. एग्जिट का मतलब होता है बाहर, और बाहर का मतलब क्या होगा कि जब हम या जब मतदाता अपने वोट दे करके बाहर निकल रहे होते हैं तो उस समय न्यूज़ चैनल्स के माध्यम से वहाँ पे कौन मिल जाते हैं, न्यूज़ चैनल्स वाले मिल जाते हैं। और न्यूज़ चैनल वालों से यह पूछा जाता है, न्यूज़ चैनल्स वाले यह पूछते हैं कि आप किस व्यक्ति को वोट दिए हैं। आइए हम सब लोग समझते हैं एग्जिट पोल क्या होता है। सबसे पहली बात को समझेंगे, एग्जिट का मतलब क्या होता है, बाहर। एग्जिट का मतलब क्या होता है, बाहर। जब मतदाता अपने वोट को दे करके बाहर निकल रहे होते हैं तो वहाँ पे मिल जाते हैं न्यूज़ चैनल्स वाले, और वह न्यूज़ चैनल्स वाले उस मतदाता या मतदाता से पूछते हैं कि आप किस व्यक्ति को वोट दिए हैं, तो वह व्यक्ति बताता है कि हम इस व्यक्ति को वोट दिए हैं। तो उससे एक आंकड़ा मिलता है, एक विश्लेषण किया जाता है और इस विश्लेषण से यह अनुमान लगाया जाता है एग्जिट पोल के माध्यम से कि आने वाले समय में चुनाव के नतीजे क्या हो सकते हैं या चुनाव में किसकी सरकार बन सकती है। यही आपका होता है एक लाइन में exit poll. exit poll को जारी कौन करता है, तो exit poll को जारी करता है न्यूज़ चैनल्स के द्वारा। क्लियर हुई बातें? आइए फिर से एक बढ़िया बात को समझते हैं। exit poll क्या है, तो यह एक चुनावी सर्वे है जो मतदान के दिन और मतदान के बाद किया जाता है। इसका क्या मतलब है, जब कोई भी व्यक्ति, मान लीजिए एक व्यक्ति है, वो निकल करके वोट दे करके बाहर निकले, बाहर मिल गए मीडिया वाले। मीडिया ने पूछा आप किसको वोट दिए, दादाजी ने बताया हम इनको वोट दिए। तो दादाजी से यह पूछा गया आप क्यों वोट दिए, मतलब कहने का है किसको वोट दिया गया, क्या मुद्दा था, और आपने यदि उस पार्टी को वोट दिया तो किस लिए वोट दिया, मतलब क्यों वोट दिया। इसी तरीके से इसी तरीके से सारे आंकड़ों का अनुमान लगाया जाता है, आंकड़ों का विश्लेषण किया जाता है और विश्लेषण करने के पश्चात यह सेट किया जाता है कि चुनावी नतीजे क्या होंगे, मतलब क्या गवर्नमेंट यूपीए की बन सकती है, क्या गवर्नमेंट एनडीए की बन सकती है, किस व्यक्ति के हाथ में कितनी सीटें हैं, कितनी सीटें आएंगी, इन्हीं बिंदुओं पर हम अध्ययन करेंगे। आइए अगली बात को समझते हैं।
जब इस एग्जिट पोल के माध्यम से जनता का या मतदाता के राय जान लिए, मूड जान लिए, इसका मतलब होता है कि इस एग्जिट पोल का मतलब क्या है कि जनता के मूड को जानना, जनता के विचार को जानना कि जनता के दिमाग में या मतदाता के दिमाग में क्या चल रहा है। बातें समझ में आई? या पिछले पाँच वर्ष में सरकार ने जो काम किया है, क्या जनता उससे खुश है या उससे नाराज है, या इन सबको लेकर के जनता कितनी खुश है। क्लियर हुई बातें? इसी संदर्भ में एक आपका होता है ओपिनियन पोल। ओपिनियन पोल का मतलब क्या होता है? ऐसा वो भी एक तरीके का चुनावी सर्वे होता है, लेकिन वह वोट या मतदान के पहले होता है। क्लियर हुई बातें? एग्जिट पोल कब होगा? चुनाव जब वोट दे करके बाहर निकल रहे होते हैं, लेकिन ओपिनियन पोल की बात करेंगे तो चुनाव के पहले होता है और दोनों होता है सर्वे ही। क्लियर हुई बातें? आइए अब अगली बात को समझते हैं। अगली बात को समझना क्या है, आयोजक। आयोजक का मतलब क्या होता है कि एग्जिट पोल को, ओपिनियन पोल को जारी किसके द्वारा किया जाता है, तो न्यूज़ चैनल्स के द्वारा या उनकी एजेंसियों के द्वारा इसको जारी किया जाता है। इस बार का जो एग्जिट पोल है यह कब आया? देखिए एग्जिट पोल कब जारी किए जाते हैं इसको समझना है। एग्जिट पोल जैसे मान लीजिएगा चुनाव का पहला चरण हो गया और ये लास्ट चरण, लास्ट चरण हो गया, तो एग्जिट पोल को चुनाव के अंतिम दिन, मतलब इस बार का जो चुनाव रहा एक जून को क्या रहा, सातवें चरण का अंतिम चुनाव रहा, तो अंतिम चुनाव के दिन पाँच बजे तक चुनाव होता है। इसके बाद आधे घंटे के बाद, आधे घंटे के बाद आप कह सकते हैं कि एग्जिट पोल जारी किए जा सकते हैं। इस बीच में एग्जिट पोल जारी नहीं किया जा सकता है, ऐसा चुनाव आयोग का कहना है। बातें समझ में आई। एग्जिट पोल को लेकर के कई बार सुप्रीम कोर्ट में चुनौती भी दी गई। तत्पश्चात एक आपका जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन आरपी एक्ट 1951 में एक संशोधन किया गया 2010 में। संशोधन के पश्चात क्या किया गया, एक धारा 126 ए जोड़ी गई और 126 ए के तहत यह कहा गया कि चुनाव से पहले एग्जिट पोल जारी नहीं किया जाएगा। कहने का मतलब यह है कि पहले चरण के चुनाव से लेकर के अंतिम चुनाव जब तक हो जाएगा, वो जब तक होगा तब तक आप एग्जिट पोल जारी नहीं कर सकते हैं। एग्जिट पोल अंतिम चरण के चुनाव के बाद ही जारी किया जा सकता है। यहाँ तक शायद आप लोगों को बातें समझ में आई होगी। तो इस 18वीं लोकसभा का जो एग्जिट पोल जारी हुआ वह 1 जून को जारी हुआ, अर्थात मतदान के आखिरी दिन। क्लियर हुई यहाँ तक बातें। अब आइए समझते हैं किसके खाते में कितनी सीटें हैं, या जो विभिन्न प्रकार के न्यूज़ चैनल्स हैं उस चैनल्स या उनकी एजेंसियां एनडीए की कितनी सीटें बता रही हैं, यूपीए की कितनी सीटें सीटें बताई जा रही है और अदर की कितनी सीटें बताई जा रही हैं, इस पे अच्छे से चर्चा करते हैं। आइए, आइए दोस्तों, हम लोग समझते हैं कि विभिन्न जो न्यूज़ चैनल्स हैं उनके सर्वे के अनुसार किसका कितना परसेंटेज है। आइए समझते हैं सबसे पहले यहाँ पे न्यूज़ चैनल्स। देखिए ये आपका लिखा हुआ है न्यूज़ चैनल्स, ये आपका एनडीए, ये आपका इंडिया गठबंधन, ये आपका अन्य। देखिए यहाँ पे कहना है एबीपी, एबीपी सी वोटर्स का कहना है कि यहाँ पे जो एनडीए का है यहाँ पे तीन सौ तिरपन से तीन सौ तिरासी है, जबकि इंडिया गठबंधन की बात करेंगे तो एक सौ बावन से लेकर के एक सौ बयासी तथा अन्य की बात करेंगे तो चार सौ चार से चार बारह तक है। इसी तरीके से न्यूज़ ट्वेंटी फोर टुडे की बात करेंगे तो यहाँ पे एनडीए 400, यहाँ पे 107 और यहाँ पे 36। इसी तरीके से इसी तरीके से जो विभिन्न प्रकार के तेरह न्यूज़ चैनल्स हैं उनके सर्वे के अनुसार, उनके सर्वे का जो डाटा है वह डाटा यह निकल करके आया है पोल्स ऑफ पोल में कि यहाँ पे जो एनडीए गवर्नमेंट है इनका डाटा तीन सौ पैंसठ होगा और इंडिया गठबंधन का एक सौ पैंतालीस होगा, बाकी अन्य के खाते में कितनी सीटें जाएंगी, बत्तीस सीटें जाएंगी। कहने का मतलब मेरे यह है कि यह जो एग्जिट पोल जारी किया गया है विभिन्न न्यूज़ चैनल्स के माध्यम से, इसमें क्या कहा गया है, जो सबका, जो सबकी राय है, जो सबका डाटा है वो कितना बैठ रहा है, एनडीए पे तीन सौ पैंसठ और इंडिया गठबंधन पे एक सौ पैंतालीस और अन्य पे बत्तीस। इसी तरीके से बात करेंगे यहाँ पे तीन सौ पैंसठ, एक सौ पैंतालीस और बत्तीस। एक बात और ध्यान रखिएगा, कुल सीटें कितना है लोकसभा में, पाँच सौ तिरालीस, लेकिन रिजल्ट कितने पे आना है, पाँच सौ बयालीस पे। मामला कहाँ फंस जाएगा, मुकेश दलाल पे। मुकेश दलाल पे इसलिए मामला फंसेगा क्योंकि भाई साहब वो निर्विरोध ही पहले ही जीत गए थे बिना वोटिंग हुए। तो कितने का रिजल्ट आना है, पाँच सौ बयालीस का। अच्छा, सरकार बनाने के लिए हमें ज़रूरत किसकी होती है, कितने कितने की ज़रूरत होती है, तो सरकार बनाने के लिए हमें दो सौ बहत्तर सीटों की आवश्यकता होती है। ये बातें आप लोग अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। ये तो रहा आपका डाटा। अब कल आपको देखा जाएगा, आप लोगों के साथ यह देखा जाएगा कि सरकार किसकी बनती है। एक बात को और समझ लीजिएगा, क्या सर एग्जिट पोल सही हो सकता है या एग्जिट पोल गलत हो सकता है? तो भाई साहब दो हज़ार चार में और दो हज़ार नौ में एग्जिट पोल गलत साबित हुए थे। क्लियर हुई बातें? दो हज़ार चार में यह बताया जा रहा था कि बीजेपी की जो सीटें हैं यह एनडीए की सीटें दो सौ पचास, ढाई सौ से प्लस जा रही थी, लेकिन, लेकिन बीजेपी की सरकार एक सौ नवासी सीटों में ही सिमट गई थी। इसी तरीके से बात करेंगे कांग्रेस का डाटा। कांग्रेस के डाटे की बात करेंगे तो दो हज़ार चार में कांग्रेस को यह बताया जा रहा था कि यह सीटें एक सौ छियासी के आसपास ही सिमट जाएंगी, लेकिन वह सीटें दो सौ बाईस के आसपास हुई।
उसके बाद वह कांग्रेस की सरकार 222 और अन्य के साथ गठबंधन के साथ सरकार बनाई थी। क्लियर हुई बातें? इसका मतलब है कि यह जो एग्जिट पोल होता है यह गलत भी हो सकता है, क्योंकि 2004 में और 2009 में ऐसा बीजेपी के साथ हुआ था। क्लियर हुई बातें? I hope कि आप लोगों को यह सेशन बहुत ही बढ़िया तरीके से समझ में आया होगा। यह बातें आप लोगों को समझ में आई है तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। अब नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे सरकार कैसे बनती है या सरकार का गठन कैसे होता है। क्लियर हुई बातें? Okay, thank you.